तो फाइनली ढूंढ लिया आपने? हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा छः इतिहास Haryana Board की आपकी एक किताब है हमारा भारत एक, इसका पाठ नंबर सात के आज मैं आपको अभ्यास के प्रश्न उत्तर कराने वाला हूँ। पाठ का नाम है विदेशियों के आक्रमण एवं उनका भारतीय संस्कृति में समावेश। चलो शुरू करते हैं चैप्टर के अभ्यास के प्रश्न उत्तरों को, टेक्सचुअल क्वेश्चंस को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। हाँ, वीडियो के स्टार्टिंग में आपको एक चीज़ बता देता हूँ, आपको जो है इस पूरी कंप्लीट जो ये बुक है हमारा भारत एक, इस पूरी किताब का सॉल्यूशन मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको हर एक चैप्टर के नोट्स, अभ्यास के प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, एमसीक्यूज, हर एक चीज़ आपको लिखी हुई भी मिलेगी, वीडियोस भी मिलेगी। सो प्लेलिस्ट और पेज दोनों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएंगे, तो चेकआउट कर लेना। चलो अब शुरू करते हैं प्रश्न उत्तरों को। आओ जाने कितना सीखा, यानी कि हमने पाठ पढ़ के आ चुके हैं जो कि हमको ज़्यादा खास लगा नहीं, लेकिन फिर भी भाई ये तो पूछेंगे हमसे क्या सीख के आए हम पाठ में। पहला प्रश्न है, संत थॉमस खालिस्तान के काल में भारत आए, यानी कि कौन से राजा था उसके जिसके काल में भारत आए थे? अरसाकोज, मिथ्राडेट्स, गोंडोफर्निज, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा था वो? गोंडोफर्निज राजा था जिसके टाइम में संत थॉमस भारत आए थे। अगला जो प्रश्न है वो है आयुर्वेद ग्रंथ खालिस्तान कुषाण काल में लिखा गया, यानी कि आयुर्वेद ग्रंथ जो नाम बताना हमको उस ग्रंथ का जो कि कुषाण काल में लिखा गया था। चरक संहिता, बुद्ध चरित, गोंडोफर्निश, इनमें से कोई नहीं। पहली बात तो देखो ऑप्शंस अगर देखोगे ये एक बंदे का नाम था, ग्रंथ का नाम नहीं था। बुद्ध चरित महात्मा बुद्ध का था, आयुर्वेद का ग्रंथ नहीं था। तो वैसे भी आप इस चीज को तो आइडेंटिफाई कर सकते हो, बहुत आसान था ये तो, चरक संहिता। ठीक है, चलो अगले प्रश्न पे चलते हैं। कनिष्क की राजधानी खालिस्तान थी। कनिष्क की राजधानी क्या थी? मथुरा, पेशावर, कश्मीर, वाराणसी। तो क्या थी? पेशावर उसकी राजधानी थी। अगला प्रश्न है, इंडो ग्रीक वंश का पहला शासक खालिस्तान था, यानी कि ये जो वंश था इंडो ग्रीक वंश, इसका पहला राजा कौन था वो पूछ रखा है। देखो ज्यादातर जो है ना पहले के टाइम में जो राजा पहला राजा बनता था वो अपने नाम के आगे प्रथम लगा लेता था, आम सी बात थी, कुछ एक राजा नहीं लगाते थे, बट ज्यादातर वंश में हमें ऐसा ही देखने को मिलता है। तो यहाँ पे देखते हैं डिमिट्रियस प्रथम, मिनांडर, एंडी आल्किड्स, हेलोयो हेलियोडोरस। तो इनमें से कौन सा था? डिमिट्रियस प्रथम ये था। और इस वंश का अगर हमसे पूछा जाए कि शक्तिशाली शासक कौन था तो वो था मिनांडर। ठीक है, ध्यान रखना, अगर शक्तिशाली पूछे तो मिनांडर था और अगर पहला पूछे तो डिमिट्रियस प्रथम था। जब मैं चैप्टर करा रहा था तब भी बताया था भाई ये पूछ सकते हैं आपसे। चलो अगले प्रश्न पे आते हैं। कनिष्कपुर नगर की स्थापना खालिस्तान में की गई, मतलब कहाँ करी गई थी? चीन, मगध, कश्मीर, मथुरा। तो कहाँ पर हुई थी? कश्मीर के अंदर हुई थी, कनिष्क नाम के राजा ने करी थी और इसी वजह से उस जगह का नाम रखा था कनिष्कपुर। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। और ये क्या हो रखा है भाई, एक दो, एक दो तीन चार, चलो कोई ना, पाँच है। ठीक है ना, इसको मैं मिस टाइप हुई है कुछ टाइपिंग टाइम में। ठीक है, इसको मैं दो तीन, चार और ये पाँच, ठीक है, ये नहीं है, ये पाँच है, ठीक है, ये है ऐसे आपके। तो ये थोड़ी मिस टाइप में गड़बड़ है, इसको मैं फिक्स कर दूंगा बाद में। चलो हमारे पास क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। रिक्त स्थान भरने हमको। मिनांडर की राजधानी खालिस्तान थी। मिनांडर की राजधानी क्या थी? साकल सयालकोट। ये जो है पूरा भी लिख सकते हो, अगर इनमें से कोई सा एक नाम आपको याद रखना पड़ेगा, या तो साकल याद रख लो या सयालकोट, ठीक है, बट जगह का नाम याद होना चाहिए। साकल को ही सयालकोट कहते हैं, तो मैंने दोनों लिख दिए ताकि कोई सा तो याद रहे आपको। बेसनगर में गरुड़ ध्वज की स्थापना खालिस्तान ने की, तो किसने करी थी? वो हेलियोडोरस ने करी थी। खालिस्तान शैव धर्म अपनाने वाला प्रथम कुषाण शासक था, तो वो कौन था? कैडेफिसिस द्वितीय थे। चीन के क्षेत्रों पर अधिकार करने वाला शासक खालिस्तान था, तो कौन था वो? कनिष्क था, जो कि पहले युद्ध में तो ज्यादा कुछ नहीं कर पाया, लेकिन दूसरे युद्ध में उसको हरा दिया था। बौद्धों की चौथी सभा खालिस्तान नामक स्थान पर बुलाई गई थी। मतलब चार सभाएं अभी तक हमें देखने को मिली है। पहली सभा जो है राजगृह में बुलाई गई थी मगध के अंदर, दूसरी भी मगध की राजधानी पाटलिपुत्र में बुलाई गई थी, तीसरी का हमें कोई आइडिया नहीं है, जो कि बुक में नहीं था इसीलिए आइडिया नहीं है। और चौथी सभा भी हमारे पास आ चुकी है। तो बौद्ध की चौथी सभा खालिस्तान स्थान पर बुलाई गई, वो कश्मीर में हुई थी, कुंडव कुंडलवन नामक स्थान पर, ठीक है। कुंडलवन जगह याद रखना और क्षेत्र भी याद रखना पड़ेगा आपको कश्मीर में, इसीलिए मैंने पूरा लिख दिया ताकि याद रहे आपको। चलो अगले प्रश्न पे आते हैं, वो है हमारा उचित मिलान करो, तुक्के भिड़ाने भाई, इधर से उधर उधर से इधर। चलो देखते हैं, तुक्के भिड़ाना शुरू करते हैं। देखो कालकाचार्य, कालकाचार्य जो है ना यहाँ पे जैन लेखक थे एक, कहाँ पहुंचा दी मैंने लाइन। तो कालकाचार्य जो है एक जैन लेखक थे, इन्होंने जो है जैन ग्रंथ में एक किताब लिखी थी कालकाचार्य ने, तो वो है ये। अश्वघोष, अश्वघोष एक व्यक्ति था जो कि बौद्ध विद्वान जिसको कहते हैं, और ये जो है राजा कनिष्क के टाइम पे था। राजा कनिष्क ने मगध के ऊपर आक्रमण करा, तो मगध वालों से बोला तुम्हारी सल्तनत में जो सबसे मूल्यवान वस्तु है वो मुझे लाकर दे दो, तो वो लोग लेके आए थे अश्वघोष को। जूनागढ़ अभिलेख, अब ये जो जूनागढ़ अभिलेख है इसमें जो है रुद्रदामन के बारे में बताया गया है। रुद्रदामन एक राजा का नाम था, सो उसके बारे में हमें कहानी मिलती है जूनागढ़ अभिलेख से, उसका जो है अस्तित्व का पता लगता है। मथुरा सिंह शीर्षक, इसका मेरे को कोई आइडिया नहीं है फिलहाल के टाइम पे, था जिक्र था चैप्टर में बट फिलहाल मेरे को याद नहीं आ रहा क्या जिक्र था। चलो आगे बढ़ते हैं। कनिष्क, और कनिष्क ने सबसे पहली विजय कश्मीर विजय प्राप्त करी, कश्मीर को जीता था, और फिर उसमें वहां पर जो है कनिष्कपुर नामक जगह का निर्माण भी करा था, शहर बनवाया था, है ना। चलो अगले प्रश्न पे आते हैं। निम्नलिखितों में सही है तो टिक्का और गलत है तो काटा मार देना। इंडो ग्रीक वंश का सबसे शक्तिशाली शासक मिनांडर था, बिल्कुल सही बात है। कुषाण शक जाति का हिस्सा थे, ये गलत बात है। कुषाण जो है यूची जाति कोई थी उसका हिस्सा थे, ना कि शक जाति का। नागार्जुन ने शून्यवाद का प्रचार किया, बिल्कुल सही बात है।
तोरमाण की मृत्यु के बाद मिहिर कुल शासक बना, बिल्कुल सही बात है। कनिष्क ने वसुमित्र के प्रभाव से बौद्ध धर्म अपनाया, ये बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि इन्होंने जो कनिष्क ने बौद्ध धर्म तो अपनाया था, ऐसा नहीं है कि बौद्ध धर्म नहीं अपनाया, बौद्ध धर्म अपनाया था, लेकिन वो अश्वघोष की जो है मतलब उसके प्रभाव में आकर अपनाया था, ना कि वसुमित्र के प्रभाव में। अश्वघोष जिसको वो मगध से लेके आया था ना, अभी थोड़ी देर पहले हम सही मिलान में भी कर रहे थे, यहाँ कहीं था यार ये राधे, ये यही वाला अश्वघोष, ठीक है, तो ये था। चलो आगे बढ़ते हैं, अभी हमारे पास आ चुके हैं थोड़े छोटे क्वेश्चन, फिर आएंगे थोड़े बड़े क्वेश्चंस। चलो शुरू करते हैं क्वेश्चंस को। लघु प्रश्न उत्तर, किन प्रमुख विदेशी जातियों ने भारत पर हमले करे? अब ये जो है एक नंबर या दो नंबर, दो नंबर में दे सकते हैं प्रोबेबली इसको। तो किन विदेशी जातियां, प्रमुख विदेशी जातियां जो कि चैप्टर में डिस्कस हुई थी वही बतानी है। Indo Greek, Indo Parthian, Shaka, Hun, Kushan. Bharat में शकों के चार राज्य कौन से थे? शकों ने जो है ना, शक वंश ने जो है चार राज्य भारत में स्थापित करे थे, तो वो कौन कौन से थे? पश्चिम में उज्जैन था, दक्षिण में नासिका, उत्तर पश्चिमी तक्षशिला, पूर्व में मथुरा। ये चार राज्य उन्होंने स्थापित करे थे। बाद में जो है कनिष्क ने उजाड़ दिया था इनको। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कुषाण वंश के प्रमुख शासकों के नाम बताइए। देखो कुषाण वंश के प्रमुख शासक हमें चैप्टर में तीन ही मिले और तीनों के नाम मैंने बता दिए। सबसे फेमस तो था कनिष्क, और शुरुआती जो राजा था वो था कैडफी कैडफिसिस प्रथम और फिर कैडफिसिस द्वितीय, बस ऐसे राजा थे ये। चलो अगला प्रश्न देखते हैं, चौथी बौद्ध सभा के धर्माचार्य कौन थे? धर्माचार्य का मतलब है कि धर्म को मैनेज करने वाले जो भी थे, लीडर्स कह सकते हो एक तरीके से, तो वो कौन थे? वो थे अश्वघोष, वसुमित्र और नागार्जुन। ये तीन व्यक्ति धर्माचार्य थे उस टाइम, प्रमुख धर्माचार्य। भारत पर हुणों के आक्रमण का पहला प्रमाण किससे मिलता है, मतलब किस स्थान से या किस सबूत से मिलता है? तो भारत पर हुणों के आक्रमण का पहला प्रमाण स्कंद गुप्त के भीतरी स्तंभ लेख में मिलता है, वहां पे उससे हमें पता लगा कि इन्होंने पहला आक्रमण कब करा था। चलो अगला प्रश्न है वो है हमारा, आइए विचार करें, थोड़ी सी बुद्धि लगानी है, थोड़े थोड़े से बड़े होते जाएंगे क्वेश्चन इसमें। चलो पहला प्रश्न है, मिनांडर अपनी विजयों की अपेक्षा एक चिंतक के रूप में ज्यादा प्रसिद्ध था, कथन की पुष्टि करिए। मतलब हमको ये साबित करना है, ये जो बात कही गई है कि अपनी विजयों की अपेक्षा एक चिंतक के रूप में ज्यादा फेमस हुआ था वो, तो उसका कारण क्या था? देखो मिनांडर ने सिक्कों पर बौद्ध प्रतीक चक्रों को अंकित करवाया था। इसके काल को इंडो ग्रीक राजाओं में सबसे श्रेष्ठ, सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। जनता इसको भगवान की तरह मानती थी और इसकी लोकप्रियता इतनी थी, इसकी मृत्यु होने पर इसके शरीर की राख के लिए लड़ाई हो गई थी। इसीलिए इसके बारे में कहा जाता है कि मिनांडर जैसा शक्तिशाली योद्धा शासक अपनी विजयों की अपेक्षा एक चिंतक के रूप में प्रसिद्ध हुआ, क्योंकि उसको चिंता थी अपनी जनता की, जनता की भलाई के लिए उसने बहुत सारे काम करे थे, जो कि हमको चैप्टर में तो नहीं बताया, बट हाँ चैप्टर में हमें ये बताया गया कि जनता उसको भगवान की तरह मानती थी, और वो तभी होता है जब जनता के लिए उसने काम करा हो, तभी तो उसकी राख तक को लेकर लड़ाई हो गई थी, तो इसीलिए इसको ऐसे कहा गया है, ठीक है। चलो अगले प्रश्न पे देखते हैं, और ये काफी बड़ा सा प्रश्न है यार, पता नहीं क्या सोच के दे दिया इन्होंने। अब इन्होंने क्या दिया हमको क्वेश्चन में, तक्षशिला, मथुरा, नासिक, उज्जैन के शक शासकों के बारे में हमें कहाँ से और क्या-क्या जानकारी मिलती है।
देखो जानकारी तो मिल जाएगी, कोई बात नहीं, लेकिन भाई इतना बड़ा उत्तर आता कौन से पेपर में है, मेरे को आइडिया नहीं है। देखो इन्होंने चार शहर पूछे, तक्षशिला, मथुरा, नासिक, उज्जैनी, चार ही थे शकों के और चारों शहरों का पूछ लिया कि वो उनके बारे में। देखो दो चीजें बतानी है, वो बारे में जानकारी हमें कहाँ से जानकारी मिली और क्या क्या जानकारी मिली, दो चीजें, मतलब सबूत क्या थे उस जानकारी के और क्या जानकारी, क्या चीजें हमें पता लगी। चलो एक एक को पढ़ते हैं। अब तक्षशिला के शक, देखो कितना बड़ा उत्तर है यार, इतना बड़ा उत्तर कभी लिखा है मैंने, बट मजबूरी है यार, लिखना पड़ा, अब क्या करूं मैं। देखो माउज इस वंश का पहला राजा था जिससे जिसके सिक्के हमें उपलब्ध होते हैं, जिन पर खरोष्टी लिपि में राजा तिराज महान लिखा हुआ था। इसके उत्तराधिकारी एजेस प्रथम और एजेस द्वितीय थे, जिनकी जानकारी केवल सिक्कों से मिलती है। इंडो पार्थियन राजा गोंडोफर्नीज ने इस वंश का अंत कर दिया था। तो ये हमें जानकारी मिली तक्षशिला के शक की। देखो इस क्वेश्चन से ना, ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें से आपको पूरा ये क्वेश्चन नहीं देंगे, आपसे छोटा क्वेश्चन पूछेंगे, जैसे कि आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मैंने इसको डिजाइन कर दिया है कैसे पूछ सकते हैं। सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो में वो चीज़ आपको पता लग जाएगी अच्छे से क्लियरली। बट हाँ ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, छोटे छोटे दो दो नंबर के हिसाब से, मतलब एक एक टॉपिक पूछ लेंगे दो नंबर में, सारे नहीं पूछेंगे वो। चलो मथुरा के शक, मथुरा से प्राप्त सिंह शीर्ष लेख से हमें राजुल व सोडाव राजाओं का उल्लेख मिलता है। इन दोनों को महाक्षत्रप कहा गया है। इस वंश की सब इस वंश की स्वतंत्रता कनिष्क के राज्यकाल में समाप्त हो गई, जब महाक्षत्रप खरपला खरपलान और स्त्रप वंश पर ने कनिष्क की अधीनता स्वीकार कर ली थी। और ज़्यादा जो है हमें जानकारी नहीं मिली थी, मतलब जो भी था सबूत वबूत इन्होंने बताया नहीं भाई, बुक में हम कहाँ से बता देते फिर, है ना। चलो नासिक के शक, यहाँ के दो शासकों भूमक और नाहन का उल्लेख मिलता है। नाहन इस वंश, सॉरी नाहन बोल रहा हूँ, नहपान, नहपान जो है इस वंश का शक्तिशाली राजा था, जिसके राज्य में राजस्थान, गुजरात, पश्चिमी मालवा, उत्तरी कोंकण, नासिक, पूना का इलाका शामिल था। नासिक गुहा अभिलेख, ये एक अभिलेख है, देखो ये ध्यान रखो, ये इस अभिलेख से हमें इसकी जानकारी मिली थी। नहपान की राजधानी मिन्नगर थी। इस वंश का पतन गौतमी पुत्र सा, सातकर्णी द्वारा कर दिया गया, वो उसके बाद आगे ये वंश नहीं टिक पाया। उज्जैन के शक, इस राज्य की स्थापना चष्टन ने की थी। इसके मुद्रा मुद्राओं पर चैतन्य प्रतीक मिलता है, जो सिक्के वगैरह मिले, ज्यादातर जो हमें सबूत मिले थे ना वो सिक्कों पे ही मिले और उसी के आधार पर फिर आगे कहानियां वगैरह देखी गई। संभवतः उसने बौद्ध धर्म अपनाया था। रुद्रदामन इस वंश का प्रसिद्ध राजा था, जिसने जूनागढ़ अभिलेख से, एक अभिलेख था जिसके बारे में बता भी रहा था चैप्टर जब पढ़ा रहा था कि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो सकता है, याद रखना। तो जूनागढ़ जूनागढ़ अभिलेख से हमें बहुत सारी जानकारी मिलती है। उसने अनेक सफलताएं अर्जित की और दक्षिणापथ पति सातकर्णी को युद्ध में दो बार हराया। उसने सिंधु सौवीर का प्रदेश भी जीता। उसने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार करवाया। गुप्त वंश के समय में इस वंश का अंत हो गया था।
तो इस तरीके से यहाँ पे था। चलो अगला अगला क्वेश्चन देखते हैं। विदेशी जातियों ने भारत पर हमला किया, परंतु भारतीय सभ्यता और संस्कृति से प्रभावित होकर यहीं लुप्त हो गई, साबित करना है। देखो हमको क्वेश्चन समझो तुम, यहाँ पे बता रहे हैं कि उन्होंने हमला करा लेकिन वो गायब हो गई एकदम से, पता नहीं मतलब टाइम के साथ में, तो वह कैसे हुआ वो साबित करना है, हमको सिद्ध करना है। प्राचीन काल में भारत पर विदेशी जातियों जैसे Indo Greek, Indo Parthian, Shaka, Kushan, हूणों, इन सबने आक्रमण किया, लेकिन ये जातियां भारत में आकर भारतीय सभ्यता, संस्कृति, धर्म, दर्शन इनसे बहुत ज्यादा प्रभावित हुई और भारतीय संपर्क में आने से शीघ्र ये भारतीय जनमानस में घुल मिलकर लुप्त हो गई। यानी कि वो भारतीय, भारतीयों वाले जो धर्म चल रहे थे उनको अपनाना शुरू कर दिया और ये भारतीय बन गए, ना कि वो विदेशी जो जातियां बनी हुई थी वो रह गई वो। चलो अगला प्रश्न देखते हैं। कनिष्क द्वारा प्राप्त किन्हीं दो विजयों का मूल्यांकन कीजिए। यानी बहुत सारी विजय प्राप्त करी थी उसने, हमें दो का बताना, कोई सी दो याद आ जाए, मैंने आसान वाली चूज करी आपके लिए ताकि याद भी रहे। कश्मीर की विजय, कनिष्क ने सबसे पहले कश्मीर की विजय प्राप्त करी और वह इसे इतना अच्छा लगा कि वहां पर कनिष्कपुर नामक एक शहर की स्थापना भी उसने करी थी। और दूसरा था मगध की विजय। कनिष्क की महत्वपूर्ण सफलता मगध की विजय थी। उसने पाटलिपुत्र पर हमला किया और राजा से सबसे अधिक मूल्यवान वस्तु मांगी, तो राजा ने उसे बौद्ध भिक्षु अश्वघोष को दे दिया। अश्वघोष से पर, के प्रभाव से उसने बौद्ध धर्म अपना लिया। बस यही हुआ था, एक व्यक्ति दे दिया भाई इतनी बड़ी लड़ाई के चक्कर में। चलो देखते हैं अगला प्रश्न देखते हैं। बौद्ध धर्म की चौथी महासभा की उपलब्धियां बताइए, यानी कि उस सभा के दौरान क्या हुआ क्या नहीं हुआ वो हमें बताना है। बौद्ध धर्म में आए अनेक मतभेदों को समाप्त किया, में आए अनेक मतभेदों को समाप्त नहीं किया जा सका। जो भी भेदभाव चल रहे थे लोगों के साथ में, आपसी टकराव हो रहे थे, वो इस महासभा में खत्म नहीं हो पाए और बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया। पहली उपलब्धि तो ये रही। और जो प्राचीन सिद्धांतों में विश्वास रखता था उसे हीनयान कहा जाने लगा, और जिस वर्ग ने समय के अनुसार उसमें परिवर्तन कर लिया और महात्मा बुद्ध की मूर्ति की पूजा करनी शुरू कर दी, उसे महायान संप्रदाय के रूप में मान्यता दी गई। अब लीगल हो चुकी थी बौद्ध धर्म, अब से इस सभा के बाद से दो भागों में टूट चुका था। बौद्ध धर्म के प्राचीन ग्रंथ पर टीकाएं लिखी गई जिसे महाविभास कहा गया था। तो ये सारा कुछ हुआ था इस चौथी महासभा के दौरान। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्लेषण कीजिए कि अपनी संस्कृति को, ये वैसे फालतू क्वेश्चन है, देखो आओ करके देखे वाला पोर्शन से है ये पोर्शन, मैं बताता भी हूँ कि भाई एग्जाम में नहीं आता, सो आप ऐसे अपनी मर्जी से करना हो तो कर लो, नहीं तो छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो विश्लेषण कीजिए कि अपनी संस्कृति को सुरक्षित करने, उसका प्रचार और प्रसार करने में हमारी क्या भूमिका हो सकती है। अपनी संस्कृति को सुरक्षित रखने का रखने का प्रचार और प्रसार करने के लिए हमें भारतीय शिक्षा प्रणाली में लागू, हमें उसे जो है मतलब जो ज्ञान है उसको जो है भारतीय शिक्षा प्रणाली में लागू करना होगा। इसके साथ ही लोगों को अपनी संस्कृति का महत्व बताना होगा ताकि वह दूसरी संस्कृतियों से प्रभावित होकर उनका अनुयायी ना बन जाए। बस हमें दो चीज़ें ध्यान रखनी है, एक तो हमें हमारा जो धर्म है, मान्यताएं हैं, उनको जो है आने वाले जो बच्चे हैं, जो आने वाली पीढ़ी है उस तक पहुंचाना है वो सही तरीके से, और उसके बाद में जो है उनको सिखाना है कि वो कितनी ज़रूरी क्यों है हमारे लिए, और साथ में जो है हमको उनको बताना है, उनको इंपॉर्टेंस सिखानी है। और वो कब सीखेंगे? जब हम उनको पढ़ाएंगे, वो चीज़ बताएंगे उनको। अब बताएंगे नहीं क्योंकि एक्चुअली सीन क्या हो रहा है, हमारी सभ्यता के बारे में हम लोग बताते नहीं हैं, बाकी बताते रहते बाकी धर्मों वाले, तो हमारी सभ्यता के लोग सोचते हैं यार हमारे धर्म में कुछ नहीं है, उस धर्म में तो उस धर्म के अनुयायी बन जाते हैं। तो इस चीज़ से हमको बचाना है बस, ठीक है। या आप अपने हिसाब से कुछ भी लिख सकते हो जो आपका मन करे, ठीक है। चलो ये था आपके अभ्यास के प्रश्न उत्तरों में, I hope आपको समझ आ गए होंगे, आसान से थे यार। चलो वीडियो खत्म करते हैं। मैं कवर करने वाला हूं क्लास वन से लेके ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की वीडियो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। तो सब्सक्राइब करो, साथ में घंटी दबाओ ताकि कोई भी अपडेट आए आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए।